यू एस ए ने एक फॉर्मर रॉ एजेंट विकास यादव को मोस्ट वांटेड डिक्लेयर कर दिया है। इनकी फोटो पब्लिश कर दी है अपनी वेबसाइट पर। दुनिया भर की न्यूज एजेंसीज अब ये स्क्रीनशॉट शेयर कर रही हैं, wanted by the F B I Vikas Yadav,
हम चाहे कितना भी कह लें कि अमेरिका हमारा दोस्त है, हम चाहे कितना भी कह लें कि अब भारत और अमेरिका बहुत मजबूत पार्टनर्स बन चुके हैं, लेकिन अमेरिका का जो एक चरित्र है वो कभी बदलेगा नहीं।
और नीचे लिख भी दिया है कि इन पे आरोप ये लगे हैं मर्डर फॉर हायर, पन्नू का खून करवाने के लिए पैसे दिए हैं, conspiracy to commit murder for hire.
Most wanted घोषित करते हुए उसे खालिस्तानी समर्थक, खालिस्तानी आतंकवादी गुरपतवंत सिंह पन्नू की हत्या की कोशिश के मामले में मुख्य साजिशकर्ता बता दिया है। एक पोस्टर जारी किया है F B I ने और इस पोस्टर पर सबसे ऊपर लिखा है wanted by the F B I.
America और भारत के ताल्लुकात अपनी तारीख के सबसे बदतरीन दौर से गुजर रहे हैं। वजूहात क्या हैं, क्यों अमेरिका भारत पर इतना भड़का हुआ है और ये खबरें भी सामने आ रही हैं कि आइंदा चंद रोज में अगर इनके मामलात न सुलझे तो तारीख में पहली बार अमेरिका भारत के जितने भी सफ़ीर हैं उन्हें मुल्क बदर कर सकता है। सबसे पहले ये तस्वीर मुलाहिज़ा कीजिए जो आपके सामने स्क्रीन पर चल रही है। यह है F B I की तरफ से जारी होने वाली मोस्ट वांटेड लिस्ट की, जिसमें लिखा हुआ है wanted by the F B I Vikas Yadav. साथ उस शख्स की तीन तस्वीरें लगाई गई हैं, जिसमें एक तस्वीर में उस शख्स ने इंडियन आर्मी की बाकायदा उसने वर्दी पहन रखी है। ये विकास यादव कौन है, इसने ऐसा क्या काम किया है और कौन सी बड़ी साजिश बस्ट की है भारतीय गवर्नमेंट की F B I ने, और किस मौके पर जब नरेंद्र Modi अमेरिका में पिछले साल मौजूद था। सबसे पहले आपको बताते हैं कि तेईस नवंबर दो हज़ार तेईस को फाइनेंशियल टाइम्स ने अपनी एक स्टोरी ब्रेक की, जो कि सबसे पहली स्टोरी थी इस मामले पर। उसमें उसने लिखा है U S thwarted plot to kill Sikh separatist on American soil, यानी कि यू एस ने एक साजिश पकड़ी है जिसमें अमेरिका की सॉइल पर एक सिख रहनुमा को कत्ल करना था। साथ ही साथ उसने लिखा है Joe Biden raised concern on of Delhi involvement with Indians Narendra Modi in September, यानी कि सितंबर में नरेंद्र Modi के सामने इस बात का जिक्र भी किया था। यह है एक साल पुरानी खबर। इसी फाइनेंशियल टाइम की स्टोरी में उस सिख रहनुमा का नाम बताया गया गुरपतवंत सिंह पन्नू। गुरपतवंत सिंह पन्नू कौन है? हमारे वीडियोस में भी अक्सर आप उसके क्लिप देखते हैं। एक सिख सेपरेटिस्ट रहनुमा है जो कि खालिस्तान की मांग करता है और नरेंद्र Modi सरकार को तंग करके रखा हुआ है, नाकों चने चबवाए हुए हैं इस शख्स ने अकेले अमेरिका में बैठकर, क्योंकि जितने भी प्रोटेस्ट पूरी दुनिया में इंडिया के खिलाफ उनकी एम्बेसीज के बाहर होते हैं उसके पीछे इस शख्स का हाथ है। और जो रेफरेंडम आपने सुना था कि सिख लोग रेफरेंडम कर रहे हैं मुख्तलिफ ममालिक में, वो भी इसी का कॉन्सेप्ट था और उसकी वजह से खालिस्तान तहरीक को इंटरनेशनली काफ़ी रिकग्निशन मिली है। अब आते हैं उनतीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस को वाशिंगटन पोस्ट की ये स्टोरी आपके सामने चल रही है। ये लिखते हैं An assassination plot on American soil reveals a darker side of Modi's India, यानी नरेंद्र Modi की सरकार का या उसके भारत का काला चेहरा सामने आया है इस असैसिनेशन प्लॉट के बर्स्ट होने के बाद। और साथ ही साथ जो डिटेल सामने आई है वो काफी हैरानकुन है कि तेईस जून दो हज़ार तेईस को जब नरेंद्र Modi ने अमेरिका का विजिट करना था तो उस वक्त गुरपतवंत सिंह पन्नू को भारतीय एजेंट्स ने अमेरिका की सॉइल पर कत्ल करके नरेंद्र Modi को तोहफा देना था कि हमने भारत का सबसे बड़ा दुश्मन अमरीकी सॉइल पर खत्म कर दिया है। लेकिन फिर ये पकड़े कैसे गए और विक्रम यादव जो कि मोस्ट वांटेड है, इसका इसमें क्या रोल है और वो अभी किस सिचुएशन में है और कहां पर है, ये सब कुछ आपको अभी बताते हैं। विक्रम यादव को भारतीय खुफिया एजेंसी से एक खुसूसी टास्क मिला जिसने एक और शख्स निखिल गुप्ता को एक लाख डॉलर दिए और एक लाख डॉलर के एवज उसने पन्नू को कत्ल करना था। अब चूंकि एक शख्स के लिए पॉसिबल नहीं तो निखिल गुप्ता ने दो अमरीकी शहरियों को चंद पैसों के एवज अपने साथ इस काम के लिए लगाया। वो दो शख्स रैकी कर सकते थे या फिर कत्ल में निखिल गुप्ता की मदद कर सकते थे, लेकिन वो दोनों के दोनों F B I के अंडर कवर एजेंट्स थे। जैसे ही उन्होंने ये खबर सुनी उन्होंने फौरन अपनी एजेंसी को मुतल्ला किया और ये काम होने से पहले ही निखिल गुप्ता को गिरफ्तार कर लिया गया। अब गुज़श्ता रोज जो F B I की रिपोर्ट सामने आई है यानी अठारह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को, उसमें उन्होंने डिटेल में बताया है कि इंडियन एजेंट निखिल गुप्ता ने ये मान लिया है, ये एक्सेप्ट कर लिया है कि वो पन्नू को कत्ल करने के लिए भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ के एजेंट विक्रम यादव, या जिसे विकास यादव का नाम भी दिया गया है, उसके साथ मिला हुआ था और उसने एक लाख डॉलर की बाकायदा रकम उससे हासिल की। अब ये खबर तो कल शाया हुई है, लेकिन इससे पहले ही अमेरिका ने भारत पर दबाव डालना शुरू किया और आज से चंद रोज पहले यानी पंद्रह अक्टूबर को एक हाई लेवल वफ्द अमेरिका की मिन्नतें कर लें, उसकी तरले करने, इसी मामले को सेटल करने के लिए वहां पर पहुंचा। लेकिन अभी तक खबरें ये सामने आ रही हैं कि कोई भी सेटलमेंट नहीं हुई। अगर सेटलमेंट होती तो कल जो F B I की तरफ से ये रिपोर्ट शाया हुई है जिसमें ये सारी डिटेल्स हैं कि उसने एक्सेप्ट किया है कि विकास यादव जो है उसने उसे एक लाख डॉलर की रकम मुहैया की थी, तो ये किसी भी तौर पर सामने नहीं आती। अब कहानी इस नहज पर पहुंच चुकी है। अमेरिका ये भारत को कहता है कि विक्रम यादव या विकास यादव तुम्हारा बंदा है, तुम्हारी गवर्नमेंट का एम्प्लॉय है, उसे तुम अमेरिका के हवाले करो, ये हमारा मोस्ट वांटेड है। भारत किसी भी तौर पर उसे वहां पर फराहम नहीं कर सकता क्योंकि अगर वो पकड़ा गया तो मजीद काले चेहरे या काले गुनाह सामने आएंगे। और दूसरा, जो निज्जर का कत्ल कनाडा में हुआ था उसके पीछे भी इसी विकास यादव का हाथ अमरीकी F B I की रिपोर्ट में सामने आया है। बहरहाल अब हालात बहुत खराब हो चुके हैं। आइंदा चंद रोज में अमेरिका और भारत एक दूसरे के आमने सामने फिर आते दिखाई देंगे और जो तजज़िया निगारों की राय है कि चंद ही रोज में ऐसा हो सकता है अमेरिका तमाम के तमाम जो सफारतकार हैं भारत के, उन्हें बेदखल बिल्कुल उसी तरीके से कर सकता है जैसे कि कनाडा ने बेदखल किया था। अब इस सारे मामले पर भारतीय क्या कुछ कह रहे हैं, जरा इस क्लिप में वो मुलाहिजा कीजिए।
अब भारत के सोशल मीडिया पे रिसेंटली मैंने देखा कि कई इंडियंस खुलकर कह रहे थे Vikas Yadav we are proud of you, क्योंकि जो रीजन है मैं आपको बताता हूं। यू एस ए ने एक फॉर्मर रॉ एजेंट विकास यादव को मोस्ट वांटेड डिक्लेयर कर दिया है। इनकी फोटो पब्लिश कर दी है अपनी वेबसाइट पर। दुनिया भर की न्यूज एजेंसीज अब ये स्क्रीनशॉट शेयर कर रही हैं, wanted by the F B I Vikas Yadav. हम मान के चलते हैं कि यू एस हमारे मोस्ट वांटेड लोगों को पकड़ने में हमारी हेल्प करेगा, मगर यू एस ए ने किया इसका बिल्कुल उल्टा। यू एस ए ने विकास यादव इनको डिक्लेयर कर दिया है मोस्ट वांटेड और नीचे लिख भी दिया है कि इन पे आरोप ये लगे हैं मर्डर फॉर हायर। इन्होंने किसी का खून करवाने के लिए, किसी का छोड़िए, पन्नू का खून करवाने के लिए पैसे दिए हैं, conspiracy to commit murder for hire और मनी लॉन्ड्रिंग कॉन्स्पिरेसी का भी इन पे आरोप लगा दिया गया है। और ये सब करते हुए एक बार को आप कह लीजिए एज एन इंडियन हम एटलीस्ट ये तो एक्सपेक्ट करते थे यू एस ए से कि पन्नू के अगेंस्ट भी तो कुछ एक्शन लो।
हम चाहे कितना भी कह लें कि अमेरिका हमारा दोस्त है, हम चाहे कितना भी कह लें कि अब भारत और अमेरिका बहुत मजबूत पार्टनर्स बन चुके हैं, लेकिन अमेरिका का जो एक चरित्र है वो कभी बदलेगा नहीं। अब देखिए आज क्या हुआ है। अमेरिका की सुरक्षा एजेंसी F B I ने भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के आर ए डब्ल्यू के एक पूर्व अधिकारी को मोस्ट वांटेड घोषित करते हुए उसे खालिस्तानी समर्थक, खालिस्तानी आतंकवादी गुरपतवंत सिंह पन्नू की हत्या की कोशिश के मामले में मुख्य साजिशकर्ता बता दिया है। एक पोस्टर जारी किया है F B I ने और इस पोस्टर पर सबसे ऊपर लिखा है wanted by the F B I, यानी F B I को इस व्यक्ति की तलाश है और यह व्यक्ति है विकास यादव। F B I ने आर ए डब्ल्यू के इस पूर्व अधिकारी का नाम विकास यादव और इसका कोड नेम अमानत बताया है और इसमें विकास यादव की कुल तीन तस्वीरें F B I ने लगाई हैं, जिनमें एक तस्वीर में वो भारतीय सेना की वर्दी में नजर आ रहे हैं और इस पोस्टर के मुताबिक विकास यादव हरियाणा के रेवाड़ी जिले के रहने वाले हैं।